धर्म ग्रंथों के ऊपर कुछ ज़्यादा ही टिप्पणी कर रहे हैं, ramayan को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं एक चौपाई को लेकर। तो वो चौपाई है ढोल गवार शूद्र पशु नारी। इसका मैं बिल्कुल सही सही अर्थ प्रमाण के साथ आपको मैं यहाँ पर दे रहा हूँ। एक एक शब्द ध्यान से सुनिएगा और सबसे पहले आप अपनी ramayan को खोल लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ बोलूँगा आपके वो सिर के ऊपर से जाएगा और उम्मीद करता हूँ कि जल्दी समझ में आ जाएगा। अपनी ramayan खोल लीजिए और उसमें सुंदरकांड में जाइए। सुंदरकांड में ये चौपाई आपको मिलेगी। इस पेज की चौपाई में राम जी और समुद्र के बीच वार्ता दिखाई गई है, जिसमें राम जी ने समुद्र से ये विनती की कि वो उन्हें मार्ग दें, पर समुद्र ने उन्हें मार्ग नहीं दिया। जिसमें सम, राम जी जब एक्शन के पूरे मूड में आ गए, मैं आपको हिंदी में बता रहा हूँ सीधी सीधी भाषा में, कि राम जी जब एक्शन के मूड में आ गए तो समुद्र प्रकट हुए और उन्होंने राम जी से माफ़ी मांगी और पश्चाताप करते हुए ये कहा कि मैं, समुद्र कह रहा है, इसमें देखो ध्यान से, तो यहाँ समुद्र देवता राम जी से अपने लिए बोल रहे हैं, समझे। तो जितने भी अकलमंद लोग हैं वो ये चौपाइयों को ज़रा ध्यान से देखें, गंवारों वाली ज़िंदगी ना जिएं, कि यहाँ समुद्र देवता अपने लिए बोल रहे हैं कि हे प्रभु, मेरा हाल बिल्कुल वैसा ही है कि जैसे ढोल को जब तक बजाओ नहीं तब तक वो बजता ही नहीं है। आप जब ढोल को बजाओगे ही नहीं, तबला बजाओगे ही नहीं, तो कहाँ से बज जाएगा? हवा में बज जाएगा। सीधा सा सिद्धांत है, पहली चीज़। दूसरी, गंवार। जब तक गंवार को आप डांटोगे नहीं, गंवार वो इसीलिए कहलाता है कि क्योंकि वो नासमझी के काम करता है, इसीलिए लोग उसे गंवार कहते हैं किसी व्यक्ति को। तो अगर आपका नौकर उल्टे काम करके आ जाए, आप उसको कोई काम दें, आप उसको हज़ार रुपया दें कि जाके मार्केट से सब्जी लेकर आ जा, और वो सब्जी की जगह पर वो पैसे कहीं गिरा कर आ जाए, कुछ भी कर दे, उल्टा काम कर दे, आपका नुकसान हो जाए, तो आप कितने भी बड़े धर्मात्मा होंगे, आप उसको ज़रूर ताड़ोगे, मारोगे, जो मर्जी करोगे, समझे। इतना बड़ा कोई भी आज के ज़माने में धर्मात्मा नहीं है कि कोई इतना माफ़ कर देगा। तो यहाँ पर हुआ कि मूर्ख व्यक्ति को ताड़ना ज़रूरी है। आप ताड़ने का मतलब आप मारना पीटना समझाना जो मर्जी समझ लीजिए, वो आपके ऊपर है। तो गंवार का तो गंवार के तो साथ ऐसा ही होता है ना। आपका अगर मन है तो बेशक उसको माला पहनाइए, नुकसान करने पर कोई दिक्कत नहीं है, पर इतना महात्मा कोई है नहीं। दूसरी, अब तीसरी चीज़, पहला हो गया ढोल, दूसरा गंवार, अब शूद्र। अगर किसी व्यक्ति को देखिए, शूद्र को हमारे शास्त्रों में परमात्मा ने अपने बराबर माना है, क्योंकि ये जो है वो समाज की गंदगी को साफ करते हैं और इनके बिना दुनिया बिल्कुल अधूरी है। कोई माई का लाल नहीं है कि जो अपनी सफाई भी ढंग से नहीं कर सकते लोग, और ये पूरे समाज की सफाई करते हैं। तो शूद्र जो हैं, मान लीजिए कि शूद्र को जो है सफाई का काम दिया गया, उनका काम है तो उन्होंने किया। करने के बाद में मान लीजिए वो सारा का सारा कूड़ा जानबूझ के आपके घर के आगे डाल दे। एक तरीके से इनडायरेक्टली ये बताया गया जा, जानबूझ के उल्टा कर दे काम और सारा का सारा कूड़ा आपके घर के सामने डाल दे। आपने हटाने के लिए कहा वो आपके घर के सामने डाल दे, तो वो भी ताड़न के अधिकारी हैं। कहने का मतलब उन्होंने अपनी ड्यूटी ढंग से नहीं निभाई और सारी समाज की जो गंदगी है वो सारी सही जगह पर पहुंचाने की जगह पर उन्होंने उल्टी जगह पर डाल दी, तो वो ताड़ने के अधिकारी हैं। समझाना, मारना या जो भी मर्जी समझ लीजिए, वो आपके ऊपर है। अब पशु, आपके घर में अगर कोई कुत्ता है, मान लीजिए कोई कुत्ता है, कोई पशु है, वो अगर अपनी मर्यादा लांघ जाए और आपका पाला हुआ जानवर जो है वो आपको काट ले, अब आप कितने भी बड़े धर्मात्मा होंगे, कटवा लोगे आप? कितने ऐसे केस आ रहे हैं कि आप जानवर जो हैं, जो पाले हुए जानवर हैं, वो लोगों को काट रहे हैं, तो उसके उस पर क्या होता है, उस पर एक्शन होता है। तो आप कितना भी अपने जानवर को प्यार करते हो, वो अगर वो आपको काटना शुरू कर दे, आसपास जो है आतंक मचा दे, तो उसके खिलाफ तो एक्शन होता है ना। आप उसको रख लोगे, समाज में उसे रहने दिया जाएगा? अगर वो आप ही के बच्चे को मार दे तब आप क्या करोगे? आप उसको अलमारी में सजा के रख लीजिए अगर है हिम्मत तो। कितने सारे ऐसे लोग हैं, कितने ऐसे केस हैं कि जहाँ पर जानवर, अपना पाला हुआ जानवर जो है वो बहुत ज़्यादा आक्रामक हो गया, हिंसक हो गया और उसको गोली मार दी गई। तो ऐसा ही होता है, आप सजा के रख लीजिए अगर हिम्मत है तो। तो यही शास्त्र बोल रहा है, यही ये चौपाइयाँ बोल रही हैं और यही समुद्र बोल रहा है अपने लिए कि पशु, मैं उस पशु के जैसा हो गया हूँ कि कुछ देर के लिए मैं उस पशु के जैसा हो गया कि जो अपनी मर्यादा भूल गया, जो अपनी मर्यादा भूल गया। तो समुद्र कह रहा है कि मैं बिल्कुल उस पशु के जैसा हूँ कि जो अपनी मर्यादा भूल गया और जिसकी कृपा दृष्टि मुझ पर थी, मैंने उसकी बात नहीं मानी। श्री राम। तो यहाँ अगर आपका पाला हुआ जानवर जो है वो अगर हिंसक हो जाता है तो आप उसको ताड़ेंगे, सजा के नहीं रखेंगे। अब पशु के बाद अब है नारी। तो यहाँ समुद्र कहते हैं कि मैं उस नारी के जैसा भी हूँ, कि मैं उस नारी के जैसा भी हूँ जो अपनी मर्यादा खो देती है और उसका मर्यादा खोते ही सम्मान ख़त्म हो जाता है। तो मान लो आपकी बीवी आपको छोड़ के भाग जाए, आपके घर की कोई औरत आपको छोड़ के भाग जाए, तब आप क्या करोगे? क्या करोगे? आप उसको सम्मान दोगे या फिर आप उसको डांटोगे? और डांटने का मतलब यहाँ पर ताड़ना हो गया। डांटोगे, मारोगे, समझाओगे, जो मर्जी करोगे। जो महिला अपने परिवार का, समाज को कलंकित करके भाग जाती है या कोई भी हत्या कर देती है, कई केस ऐसे आ रहे हैं कि जिसमें एक महिला ने बच्चे का सिर काट दिया, पूरे परिवार को ख़त्म कर दिया, तो उसको फांसी दे दी गई। बिल्कुल वैसे ही जैसे पूतना ने भगवान श्री कृष्ण को दूध पिलाया, फिर उसके बाद में राक्षस बनकर उसको मारने का प्रयास किया, तो भगवान ने भी मार दिया पलटकर। क्यों? क्योंकि वो मार रही थी। पहले वो उसने माँ का ढोंग ढोंग रचाया, फिर वो राक्षसी बन गई। ऐसे ही भगवान राम के ऊपर गंदी नज़र डालने वाली सुपर्णखा, उसने औरत होकर अपनी मर्यादा खो दी, तो उसने क्योंकि मर्यादा खो दी, वो लूज़ करेक्टर हो गई, तो इसलिए भगवान लक्ष्मण ने उसको मार दिया, बस ख़त्म, सीधा सा सिद्धांत है। तो जो औरत अपनी मर्यादा खो देती है समाज में, उसको समाज भी नकार देता है और सरकार भी उसको सजा देती है। तो ऐसे लोगों को बिल्कुल अनदेखा करिए जिनका राजनीति में जाने का मकसद सिर्फ ये होता है कि अपने घर में राशन भरना और फिजूल की बातें करना और समाज में बिल्कुल गंदगी फैलाना। तो इसीलिए मैंने उन्हें ये उपमा दी कि ऐसे लोगों का जो मुंह होता है वो गटर, गटर के जैसा, गटर के ढक्कन जैसा ही होता है कि जब भी खुलता है तो बदबू ही आती है। ये लोग समाज पर कलंक हैं और ये धब्बा जो है ना बहुत जल्दी मिटने वाला नहीं है। ये, ये हर युग में आते हैं ऐसे राक्षस। तो ऐसे राक्षस लोगों को थोड़ा सा इग्नोर करिए और अपने धर्म को और मजबूती से पकड़ के रखिए। जय श्री राम।